हाय गाइस, आज हम बनाएँगे गाजर का halva. पहले तो हम घी ले लेंगे, फिर उसके अंदर कद्दूकस किया हुआ गाजर डालेंगे, फिर उसी गाजर को हम सेकेंगे, फिर वो सेक जाए सेक जाए, फिर हम उसमें दूध डालेंगे। अगर आपने किलो गाजर को कद्दूकस किया है और किलो गाजर ही डाले हैं सेकने के लिए तो एक लीटर दूध लीजिए और फिर उसको अच्छे से सेकिए। जब तक उसका सारा दूध उड़ ना जाए तब तक उसको सेकते ही रहिए। जब उसका सारा दूध उड़ जाए फिर उसके अंदर शुगर मतलब कि खांड डालेंगे हम। अब ये हमारा अच्छी तरीके से सीख गया है। अब हम उसके अंदर शुगर मतलब कि खांड डालेंगे। अब उसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और जब वो पूरी तरीके से मिक्स हो जाए और उसका पानी जो निकलता है वो सारा का सारा पानी उड़ जाए, फिर हम उसको एक प्लेट के अंदर ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब ये हमारा तैयार हो चुका है। ये देखिए, सारा पानी इसका उड़ चुका है। अब हम इसे एक प्लेट के अंदर ले लेते हैं। यह हमने ले लिया है। अब इसको अच्छी तरीके से फैलाएँगे, फिर इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए, अच्छी तरीके से पहले फैलाएँगे हम इसको, उसके बाद उसके पीस कट करेंगे। अभी ये हमने उसके पीस कट करने चालू कर दिया है। अब थोड़ी देर के अंदर इसके सारे पीसेस कट हो जाएँगे। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब मतलब कि वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन होता है वो उसको दबा देना और उसके बाजू में घंटी भी दबा देना।